Students and learners, मैं फिर हाजिर हूँ एक और लेसन के साथ जिसका नम, नंबर है लेसन नंबर फोर। ये मैं फिर से क्यों बना रही हूँ, क्योंकि आ, मेरी पिछली वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी जिसकी वजह से मुझे अपना पूरी वॉइस हटाना पड़ा, क्योंकि कॉपीराइट लग जाता है तो वो हमारे लिए अच्छा नहीं होता एज अ यूट्यूबर के लिए। सो, उसके लिए मैं आपके लिए बहुत बहुत सॉरी बोलती हूँ कि उस लेसन को लेके बहुत स्टूडेंट को दिक्कत हुई होगी, इसलिए मैं फिर से वो लेसन रिपीट कर रही हूँ। एक रीज़न ये है और एक रीज़न ये है कि न्यू अपडेट आए तो इसमें थोड़ा नाम में चेंजेस आया है और थोड़ा सा लेसन में चेंजेस आया, इसलिए। सो इंट्रोड्यूसिंग सेल्फ है, पहले ये था इंट्रोड्यू सॉरी इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ था। सो, चलिए देर ना करते स्टार्ट करते हैं आज का lesson.
So students and learners, lesson number
Let's get start. Four introducing self new update start करते हैं पॉइंट ए से। पॉइंट ए में है ग्रीटिंग्स इनफॉर्मल। इनफॉर्मल क्या होता है? फॉर्मल और फॉर्मल हो जाता है वर्क प्लेस पे, इनफॉर्मल हो जाता है जैसे as a family and as a friend, okay, ये हो जाता है आपका इनफॉर्मल। तो चलिए इनफॉर्मल पे चलते हैं। इनफॉर्मल में आप क्या क्या ग्रीटिंग दे सकते हैं? हेलो एंड हाय, ठीक है, हेलो एंड हाय ये हम स्टार्ट करेंगे। जैसे अब इसमें क्या हो जाए, हेलो एंड हाय में हाय हम हेलो हम कब यूज कर सकते हैं? हेलो हम हर किसी के साथ में भी यूज कर सकते हैं, हर किसी के साथ। रिस्पेक्ट, ओके, इनफॉर्मल में एज ए एल्डर जिसकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, ओके, जो हमारे बहुत क्लोज है, जिनका हम बेसिकली बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, उनके लिए हम हेलो का यूज कर सकते हैं और सबके लिए में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। बट लेकिन जो हाय है ना, वो खाली हम एज अ अपने लेवल के फ्रेंड के साथ, सिबलिंग के साथ और अपने लेवल के जो भी पर्सन है उनके साथ हम हाई का यूज करते हैं, ठीक है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज वन में। इसमें दिया गया greeting your aunt and friends, okay. So fill in the blanks है, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा हेलो, हेलो आंटी। आप ये आपकी बुक को आपको अपने अकॉर्डिंग भरना है, क्योंकि एफ ए की बुक जो पर्सन के पास है एज अ स्टूडेंट वो अपने अकॉर्डिंग उस बुक को फिलअप करता है, ओके। सो आप अपने अकॉर्डिंग करिएगा, मैंने अपने अकॉर्डिंग करा था, ठीक है। एज अ यू अब आ जाते इंट्रोड्यू सॉरी my introduction, my introduction, ठीक है, हमें अपना इंट्रोडक्शन देना है फिल इन द ब्लैंक्स में, ओके स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स। चलिए यहाँ पे आपका आ जाएगा गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग।
My name is Manju. मैंने अपना नाम लिखा था, आप अपना नाम लिख सकते हो जो भी आपका नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। I am, I am 29 years old. I am 29 years old. Basically आपको अपना इंट्रोडक्शन यहाँ पे लिखना है, आपका नाम, आपकी एज, कहाँ आप रहते हो और आप स्टूडेंट हो या वर्क कर रहे हो वो आपको लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। I live in Mithapur Badarpur Delhi. I live in Mithapur Badarpur. I am a student. I am a student. I work at factory. Okay, आप अपने वे में लिख सकते हो। ओके, आई होप आप स्टूडेंट एंड लर्नर समझ गए होंगे।
आ, अब आ जाते इंट्रोड्यू
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Sorry, my introduction, my introduction, ठीक है, हमें अपना इंट्रोडक्शन देना है फिल इन द ब्लैंक्स में। ओके स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, चलिए यहाँ पे आपका आ जाएगा good morning, good morning, my name is Manju. मैंने अपना नाम लिखा था, आप अपना नाम लिख सकते हो जो भी आपका नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। I am, I am 29 years old. I am 29 years old. Basically आपको अपना इंट्रोडक्शन यहाँ पे लिखना है, आपका नाम, आपकी एज, कहाँ आप रहते हो और आप स्टूडेंट हो या वर्क कर रहे हो वो आपको लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। I live in Mithapur Badarpur Delhi. I live in Mithapur Badarpur. I am a student. I am a student. I work at factory. Okay, आप अपने वे में लिख सकते हो। ओके, आई होप आप स्टूडेंट एंड लर्नर समझ गए होंगे।
ओके स्टूडेंट्स एंड लर्नर, चलिए अब
चलिए अब आगे बढ़ते हैं, सीखते हैं। सेकंड एक्सरसाइज है इंट्रोड्यूस सेल्फ टू यंगर और सेम एज। ओके, आपको अपना इंट्रोडक्शन करना है अपने सेम एज पर्सन के साथ। ओके, उसके साथ हम हाई का यूज करने वाले हैं फॉर ग्रीटिंग। चलिए let's get started. So hi, I am Manju. Okay, आप अपने अकॉर्डिंग अपना नाम लिखोगे, मैंने अपना लिखा है। चलिए अब नेक्स्ट पर आ जाते हैं। Nice to meet you Manju, nice to meet you. आपका न्यू फ्रेंड, आपको अपने न्यू फ्रेंड से इंट्रोडक्शन करना है, आपका न्यू फ्रेंड आपको ग्रीट करेगा। नाइस टू मीट यू, जो भी आपका नाम है, as a Manju, Deepak, Sanju, Anjali, Sakshi, Harish, okay, जो भी ये नाम है। सो, ऐसे आपको ये बुक को फिलअप करनी है, बहुत इजी है। बस मुझे क्योंकि मैं, आ, मैं लाइन वाइज बुक बना रही तो मुझे ये तो बनाना ही था आप लोगों के लिए। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। आगे में आपका आ जाएगा फिर से सेम एज पर्सन यहाँ पे। ओके, आप अपने अकॉर्डिंग भरिएगा।
Okay, hi Rahul, I am Manju. Okay, hi Rahul, I am Manju. Okay, आप अपने अकॉर्डिंग फिलअप करिएगा, जो भी आपका फ्रेंड है आपको उसका यहाँ नाम लिखना है और अपना नाम लिखना है। Hi Rahul, I am Manju. चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। नेक्स्ट पे nice to meet you Manju, nice to meet you. आपका फ्रेंड आपको ग्रीट करेगा, nice to meet you Manju, nice to meet you Harish या दीपक, संजू, अंजलि, ज्योति, जो आपका नाम है। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अब आगे आ जाते हैं, आगे बढ़ते हैं।
स्टूडेंट्स लर्नर्स।
अभी हमने इनफॉर्मल ग्रीटिंग सीखी जो सेम एज पर्सन के साथ हम यूज कर सकते हैं। ओके, जो एल्डर के साथ यूज कर सकते हैं। अब लेकिन अब थोड़ा डिफरेंट आ गया है, फॉर्मल ग्रीटिंग्स हम सीखेंगे पॉइंट बी में। ओके, पॉइंट बी में लेट्स गेट स्टार्टेड। सो तीन टाइप की ग्रीटिंग होती हैं, ये हर कोई जानता है, फिर भी मैं रिपीट कर रही हूँ। मॉर्निंग की, आफ्टरनून की एंड इवनिंग की। मॉर्निंग तो यहाँ एज अ लिखा ही है, आप यहाँ पे आफ्टरनून ऐड कर सकते हैं, evening, good afternoon, good evening, good sorry good afternoon, good evening, इनका आप यूज कर सकते हो। मॉर्निंग सुबह, आफ्टरनून की दोपहर एंड इवनिंग की शाम को, और good night at the night. Alright, चलिए अब आगे बढ़ते हैं।